हमारे इस खास सेग्मेंट एक्स्प्रेनर में आपका बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साच शिवानी पांडे एक्स्प्रेनर में आज हम बात करेंगे इस्रेल की क्योंकि इस्रेल ने ये आदेश दिया है अपनी सेना को कि जहां जहां पर भी उसके सैनिक थे वो अब वापस इस्रेल लॉट आए लेकिन अचानक सी फैसला बेनिमिन नितिन्याहू की ओर से क्यों लिया गया यही चौकाने वाला है और इसी पर बात करेंगे तो आपको ये तो पताई होगा कि इसरेल और हमास की जंग लगा था चल रही है और काफी लंबा वक्त से पूरी जंग को बीच चुका है और बार बार अंतिजार किया जा रहा था इस जंग का कि ये किसी भी तरीके सरुक है लेकिन ये रुकती हुई थंती हुई नजर नहीं आ रही थी लेकिन अब कुछ अचानक ऐसा होता है कि बेनिमिन नितन्याहू जो की राश्टपती है इस्रेल के उनकी ओर से यहां पर आदेश दे दिया जाता है अपनी सेना को कि वो अपनी सेना को वापस बुला रहे हैं इस्रेल खासतोर पर गाजा उसके आलावा राफा बॉर्डर जो है बहां से भी उन्होंने अपनी सेना को वापस बुला लिया है और इसके पीछे का जो कारण है वो है इरान इस्रेल तो ये मान रहा है कि अब उसक ने एक तरीके से युद्ध पर अपना एकाधिकार कर लिया है और वो जीत चुका है, वो खुद को जीता हुआ मान रहा है इन तमाम शेत्रों पर गाजा पर जहां पर बार बार हमले कर रहा था और इसी वज़ा से अब इसरेल ने कहा है कि हम तो जीती गए हैं एक तरीके से तो हम अपनी सेना को वापिस बुला रहे हैं लेकिन इसके पीछे का एक बहुत बड़ा कारण है इरान इरान एक तरीके से यहूदियों को बिलकुल भी पसंद नहीं करता और उसकी जो नीती है वो यही है कि यहूदियों का खात्मा इस दुनिया से हो जा और इसी वज़े से बार बार इसरेल एक मात्र यहूदी देश है पूरी दुनिया में और बार बार कई हमले उसकी ओर से इसरेल पर किये जा चुके हैं पहले ही और कई सारी साजिशें भी हो लगाता रचता हुआ यहां पर डर है इसरेल को इस बात का कि अगर इरान ने उस पर हमला किया तो उसकी सेना तो पहले से ही तितर बितर है पहले से ही वो गाज़ा पर मौजूद है राफा बॉर्डर के पास है तो ऐसे में उसके पास सेने करनों की कमी हो सकती है सेनिकों की कमी हो सकती है और यही कारण है कि अब उसने अपने तमाम सैनिक वापस बुला लिये हैं हाला कि बहाना उसकी और से ये दिया गया है कि युद्ध तो उसने जीत ही लिया अब ये युद्ध उससे कोई भी चीन नहीं सकता गाजा का जो कई सारे जो शेतर हैं वो उसकी खब्जे में ये उसका कहना था लेकिन बहुत बड़ा कारण इसके पीछे एरान है तो एरान कभी भी हमला कर सकता है और अमारिका क्या जो साइबर सैल है उसकी और से ये भी खबर सामने आई है कि ये जो हमला है वो रमजान के दौरान ही इरान कर सकता है और इसी वज़ा से अब इसरेल खुद को मजबूत कर रहा है इरान के इस हमले के लिए कि अगर इरान ने हमला किया तो खुद को किस तरीके से और जादा मजबूत किया जाया आला कि जो विशेशक हैं वो यही बताते हैं कि इरान सेन करणों के साथ और उसकी जो सेना है वो इतनी मजबूत नहीं है कि इसरेल पर सीधे सीधे हमले कर दें तो ऐसा भी हो सकता है कि इरान के साथ और कुछ ऐसे देश आएं जो यहूदियों को खत्म करना चाहते हों और इस वज़ा से वो इसरेल पर हमला करने हैं तो यह बड़ा कारण है जब इसरेल अपनी सेना उसने वापस बुला ली है इसका और बकाईदा उसकी और से दिया गया और यह जो डर था यह भी इरान की वज़ा सही था तो आगे क्या होगा यह तो देखने वाली बात होगी लेगिन आपको क्या लगता है कि आखर इज्रेयल ने ईसा क्यों किया होगा और क्या इरान इसरेल पर हमला करेगा एक ऐसा देश जो यहूदियों से काफी ज़धा अगर आपके सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन भी जरूर दबाईए